नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको जेंट्स का बहुत ही खूबसूरत सा sweater ka design बनाने के लिए बताऊंगी। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास दी गई घंटी को दबा दीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने सिलाई पर अपने sweater के अनुसार फंदा डाल लीजिए। फंदा आप पाँच के मल्टीप्लस पे डालिए, पाँच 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 और फिर चार फंदा एक्स्ट्रा डाल दीजिए। जितने फंदे की आपको आवश्यकता है पाँच के मल्टीप्लस पे डाल लीजिए और चार फंदा एक्स्ट्रा डाल दीजिए। फंदा डालने के बाद आप बॉर्डर बना लीजिए और बॉर्डर बनाने के बाद आप ये डिज़ाइन शुरू कीजिए। इस डिज़ाइन को बना बनाएंगे हम सीधा के तरफ से। तो देखिए, पहला सिलाई सीधा के तरफ से, पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे, धागा को आगे करेंगे और दो फंदा उल्टा बनाएंगे, एक दो, धागा पीछे करेंगे और इस तीन फंदा को देखिए कैसे बनाएंगे। तीन फंदा को ऐसे उतार लेंगे और एक फंदा को इस सिलाई पे चढ़ा लेंगे और दो फंदा को इस सिलाई पे चढ़ाएंगे और इसको आगे कर लेंगे। देखिए इस तरह से इसको आगे कर लेंगे और इस दो फंदा को पहले पीछे के तरफ से ऐसे पीछे के तरफ से एक फंदा बनाएंगे। देखिए इस तरह से एक फंदा बना लेंगे और उसके बाद फिर यहाँ पर एक जाली बनाएंगे, एक फंदा बना लेंगे और इसको ऐसे गिरा देंगे। एक फन जाली बनाएंगे और इस फंदा को सीधा बनाएंगे इस तरह से। तो यहाँ तीन फंदा पे तीन फंदा बन जाएगा। धागा आगे, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे और इस तीन दो फंदा को पहले इधर से उठा लेंगे, इस फंदा को इस सिलाई पे चढ़ा लेंगे और इस फंदा को, इस दोनों फंदा को हम इस तरह से एक फंदा बना लेंगे। फिर यहाँ पर एक जाली बनाएंगे और इस फंदा को सीधा बना लेंगे। दूसरा फंदा जो है उसको सीधा बना लेंगे। धागा आगे, दो फंदा उल्टा, फिर देखिए धागा पीछे और दो फंदा, जो ये दो फंदा है इसको हम ऐसे इसको हम ऐसे पीछे से भी बना सकते हैं। देखिए इस तरह से बना लेंगे और एक बार जाली बनाएंगे और इस फंदा को गिरा देंगे और बीच वाला फंदा को सीधा से बुन लेंगे। इस तरह से भी हम बना सकते हैं इसको। धागा आगे, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे और लास्ट के फंदा को सीधा से बनाएंगे। तो देखिए हम पूरी सिलाई बना लिए हैं और अब हम बनाएंगे उल्टा के तरफ से। उल्टा के तरफ से देखिए पहला फंदा को उल्टा से उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे और दो फंदा सीधा बनाएंगे, धागा आगे, तीन फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदा सीधा। इस तरह से पूरी सिलाई बनाएंगे, दो फंदा सीधा और तीन फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, फिर तीन फंदा उल्टा, फिर दो फंदा सीधा और लास्ट के फंदा को उल्टा से बना लेंगे। तो देखिए बस यही दो सिलाई का हमारा डिज़ाइन है और बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बन करके तैयार होता है। तो इसको हम इसी तरह से पूरे में जब रिपीट करते जाएंगे तो हमारा बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बन करके तैयार होगा। तो हम थोड़ा सा आपको रिपीट करके दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा रिपीट कर दिए हैं और पूरे sweater में आपको इस तरह का डिज़ाइन दिखेगा। तो दोस्तों आपको मेरा ये sweater ka design कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर आपको मेरा ये sweater ka design पसंद आया हो तो लाइक करें और ढेर सारा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.